Welcome our YouTube channel GS with Ashu. दोस्तों, 67वीं bpsc पीटी के लिए यूथ कंपटीशन टाइम से सेट प्रैक्टिस चलाया जा रहा है, जिसमें आज सेट नंबर टू लगाने वाले हैं। इसमें सारे क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण दिए गए हैं। सेट लगाने के बाद आपको पता चल जाएगा कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस सेट में दिए गए हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। कंटेंट तैयार करने में दो से तीन घंटे लग जाते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर नवपाषाण स्थल पर गेहूं एवं जौ की खेती के सर्वप्रथम प्रमाण मिलते हैं? तो दोस्तों वह स्थान है मेहरगढ़। मेहरगढ़ स्थान पर नवपाषाण स्तर पर गेहूं एवं जौ की खेती के सर्वप्रथम प्रमाण मिलते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, इंद्र महाभिषेक का विवरण दिया गया है। तो दोस्तों इंद्र महाभिषेक का विवरण दिया गया है ऋग्वेद में। इंद्र महाभिषेक यज्ञ का उल्लेख ऋग्वेद में प्राप्त होता है, साथ ही वर्ण व्यवस्था का उल्लेख भी मिलता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह है? तो दोस्तों हड़प्पा का बंदरगाह है वह है लोथल। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन नगर गौतम बुद्ध के जीवन से जुड़ा नहीं था? तो दोस्तों वह स्थल था पाटलिपुत्र, जो कि गौतम बुद्ध के जीवन से जुड़ा नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं, सेंड्रोकोटस से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान किसने की थी? तो दोस्तों सेंड्रोकोटस से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान की थी विलियम जोन्स ने। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन बलबन के संबंध में सही नहीं है? तो दोस्तों बलबन के संबंध में जो कथन सही नहीं है वह है ऑप्शन नंबर बी, उसने इक्तादारी व्यवस्था का प्रारंभ किया था, जो कि दोस्तों गलत दिया गया है। भारत में इक्तादारी व्यवस्था का प्रारंभ इल्तुतमिश ने किया था। बाकी सभी कथन दोस्तों सही दिए गए हैं। उसने बंगाल के विद्रोह का दमन किया था, उसने तुर्कान ए चहलगानी का प्रभाव समाप्त किया, उसने नियाबत ए खुदाई के सिद्धांत का प्रतिपादन किया।
अगला प्रश्न देखते हैं, दिल्ली में मदरसा ए मुइज़ी नामक मदरसे की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों, दिल्ली में मदरसा ए मुइज़ी नामक मदरसे की स्थापना की थी इल्तुतमिश ने। अगला प्रश्न देखते हैं, अकबर के शासनकाल में प्रचलित चकोर चांदी के सिक्के का क्या नाम था? तो दोस्तों, अकबर के शासनकाल में प्रचलित चकोर चांदी के सिक्के का नाम था जलाली। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, किस सिख गुरु की मृत्यु के लिए औरंगजेब जिम्मेदार है? तो दोस्तों, वह सिख गुरु है गुरु तेग बहादुर। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रथम कर्नाटक युद्ध के बाद किसको डुप्ले द्वारा हैदराबाद में तैनात किया गया था? तो दोस्तों, प्रथम कर्नाटक युद्ध के बाद बूसी को डुप्ले द्वारा हैदराबाद में तैनात किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है, मराठों के साथ होने वाली किस संधि को वारेन हेस्टिंग्स कागज का टुकड़ा मात्र मानता था? तो दोस्तों, वह संधि थी पुरंदर की संधि। मराठों के साथ होने वाली पुरंदर की संधि को वारेन हेस्टिंग्स कागज का टुकड़ा मात्र मानता था और पुरंदर की संधि दोस्तों हुई थी 1 मार्च 1776 को। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतवर्ष में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो दोस्तों, भारतवर्ष में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक था लॉर्ड रॉबर्ट क्लाइव। अगला प्रश्न देखते हैं, अस्थायी भूमि व्यवस्था के बारे में आरसी दत्त के क्या विचार थे? तो दोस्तों, अस्थायी भूमि व्यवस्था के बारे में आरसी दत्त के विचार थे, उन्होंने इसका पूर्ण समर्थन किया। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में जब रेल मार्ग पहली बार प्रचलित हुए उनका प्रमुख उद्देश्य क्या था? तो दोस्तों, भारत में जब रेल मार्ग पहली बार प्रचलित हुए उनका प्रमुख उद्देश्य था कृषि वाले क्षेत्रों को बाजार से जोड़ना। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रथम कपड़ा मिल बम्बे में किस वर्ष खोली गई थी?
तो दोस्तों, प्रथम कपड़ा मिल बम्बे में खोली गई थी अठारह सौ चौवन में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अपने पुत्र के स्थान पर दूसरे उत्तराधिकारी को गोद लेने के अधिकार को पुनः कब स्थापित किया गया था? तो दोस्तों, अपने पुत्र के स्थान पर दूसरे उत्तराधिकारी को गोद लेने के अधिकार को पुनः स्थापित किया गया था अठारह सौ अंठावन की सामग्री की घोषणा ने। अगला प्रश्न देखते हैं, तालुकदार कौन था? तो दोस्तों, तालुकदार था एक बड़ा जमींदार। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से फराइजी आंदोलन के बारे में क्या सही नहीं है? तो दोस्तों, फराइजी आंदोलन के बारे में जो सही नहीं है वह है ऑप्शन नंबर डी। इसके नेताओं ने केवल फारसी और उर्दू में ही प्रचार किया। बाकी सभी कथन दोस्तों सही दिए गए हैं। इसके संस्थापक शरीयत उल्ला थे। इसने इस्लाम के अनिवार्य कर्तव्यों को पालन का समर्थन किया। इसने विभिन्न इस्लाम के संतों की समाधियों की पूजा की निंदा की। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, वारकरी संप्रदाय की मुख्य पीठ कहाँ अवस्थित है? तो दोस्तों, वारकरी संप्रदाय की मुख्य पीठ अवस्थित है पंढरपुर में। वारकरी संप्रदाय का उद्भव दक्षिण भारत के पंढरपुर नामक स्थान पर विक्रम संवत की तेरहवीं शताब्दी में हुआ था। अगला प्रश्न देखते हैं, अठारह सौ इक्यानवे के एज ऑफ कंसेंट बिल का किसने विरोध किया था? तो दोस्तों, अठारह सौ इक्यानवे के एज ऑफ कंसेंट बिल का विरोध किया था बाल गंगाधर तिलक ने। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना से कौन संबंधित था? तो दोस्तों, डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना से संबंधित था BG Tilak. Deccan education society की स्थापना 1880 में की गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने 1938 में राष्ट्रीय योजना समिति की नियुक्ति की थी?
तो दोस्तों 1938 में राष्ट्रीय योजना समिति की नियुक्ति की थी नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। 1938 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में राष्ट्रीय योजना समिति का गठन किया। इसकी पहली बैठक 17 दिसंबर 1938 को बॉम्बे में हुई थी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपने किस अधिवेशन में भारत सरकार अधिनियम 1935 को अस्वीकार किया था? तो दोस्तों वह अधिवेशन था लखनऊ अधिवेशन 1936 का। भारत सरकार अधिनियम 1935 का आधार साइमन कमीशन की रिपोर्ट थी। इस अधिनियम को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन 1936 में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में अस्वीकार कर दिया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किसने 1906 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी की अध्यक्षीय भाषण को उनके बदले किसने पढ़ा था? तो दोस्तों गोपाल कृष्ण गोखले ने 1906 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी के अध्यक्षीय भाषण को उनके बदले में पढ़ा था। मोहम्मद अली जिन्ना दादा भाई नौरोजी के सचिव थे। उन्होंने ही 1906 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन के लिए दादा भाई नौरोजी का भाषण तैयार किया था, किंतु इस भाषण को अधिवेशन में गोपाल कृष्ण गोखले ने पढ़ा था। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने बंगाल के विभाजन 1905 के विरोध में हुए आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो दोस्तों बंगाल के विभाजन के विरोध में हुए आंदोलन का नेतृत्व किया था सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, सूरत अधिवेशन जहां भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में पहली फूट हुई थी वह कौन सा अधिवेशन था? तो दोस्तों वह था तेईसवां अधिवेशन। अगला प्रश्न देखते हैं, 1946 के चुनाव के पश्चात मुस्लिम लीग ने किस प्रांत में अपनी सरकार बनाई थी? तो दोस्तों 1946 के चुनाव के पश्चात मुस्लिम लीग ने बंगाल में अपनी सरकार बनाई थी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, रोलेट एक्ट का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने विरोध किया क्योंकि इसका लक्ष्य था।
तो दोस्तों, रोलेट एक्ट का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने विरोध किया क्योंकि इसका लक्ष्य था व्यक्तिगत स्वतंत्रता को सीमित करना। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, चंपारण नील आंदोलन का राष्ट्रीय नेता कौन थे? तो दोस्तों, चंपारण नील आंदोलन का राष्ट्रीय नेता थे महात्मा गांधी। अगला प्रश्न देखते हैं, आगामी पीढ़ियां शायद ही विश्वास करे कि ऐसा रक्त मांस का मानव कभी पृथ्वी पर अवतरित हुआ था। महात्मा गांधी के विषय में किस व्यक्ति ने यह विचार व्यक्त किया था? तो दोस्तों, यह विचार व्यक्त किया गया था अल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नांकित में से खिलाफत आंदोलन का परिणाम क्या था? तो दोस्तों, खिलाफत आंदोलन का परिणाम था हिंदू मुस्लिम मतभेदों में कमी आई थी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, मुजफ्फर अहमद, ऐसे डांगे, शौकत उस्मानी तथा नलिनी गुप्ता किस षड्यंत्र के लिए कैद किए गए थे? तो दोस्तों, मुजफ्फर अहमद, ऐसे डांगे, शौकत उस्मानी तथा नलिनी गुप्ता को कानपुर बोल्शेविक षड्यंत्र कांड के लिए कैद किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस एक कांग्रेसी नेता ने प्रथम अखिल भारतीय किसान सभा में भाग लिया था? तो दोस्तों, वह कांग्रेसी नेता थे जवाहरलाल नेहरू, जिसने प्रथम अखिल भारतीय किसान सभा में भाग लिया था। अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना 11 अप्रैल 1936 में लखनऊ में की गई थी। स्वामी सहजानंद सरस्वती इस सभा के अध्यक्ष तथा एन जी रंगा सचिव चुने गए थे। अखिल भारतीय किसान सभा में भाग लेने वाले कांग्रेसी नेता थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, 6 जुलाई 1942 में वर्धा में महात्मा गांधी जी ने कांग्रेस की कार्यकारी समिति में अपने भारत छोड़ो आंदोलन की चर्चा की, तब उस समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों, तब उस समिति के अध्यक्ष थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन अगस्त 1946 ईस्वी में गठित प्रथम अंतरीय राष्ट्रीय सरकार का सदस्य नहीं था?
तो दोस्तों, अगस्त 1946 ईस्वी में गठित प्रथम अंतरिम राष्ट्रीय सरकार का सदस्य नहीं था, वह थे डॉक्टर एस राधाकृष्णन, जबकि श्री राजगोपालाचारी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद तथा जगजीवन राम, यह तीनों दोस्तों अगस्त 1946 ईस्वी में गठित प्रथम अंतरिम राष्ट्रीय सरकार का सदस्य थे। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा निम्नलिखित में से कौन सा स्थान भारत का ग्रीनविच कहा जाता है? तो दोस्तों, भारत का ग्रीनविच कहा जाता है उज्जैन को। प्राचीन काल से ही उज्जैन को समय की गणना के लिए केंद्रीय संदर्भ बिंदु के रूप में माना जाता था, इसलिए उज्जैन को भारत का ग्रीनविच भी कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? आपको बताना है भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है। तो दोस्तों, भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी है गॉडविन ऑस्टिन। हिमालय का सर्वोच्च पर्वत शिखर हो जाएगा माउंट एवरेस्ट, जो कि नेपाल में स्थित है। भारत का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर गॉडविन ऑस्टिन या केटू है, जिसकी लंबाई है छियासी ग्यारह मीटर। और उसके बाद कंचनजंगा होगा और फिर उसके बाद नंगा पर्वत। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सेवराय पहाड़ियाँ कहाँ अवस्थित हैं? तो दोस्तों, सेवराय पहाड़ियाँ अवस्थित है तमिलनाडु में। सेवराय की पहाड़ियाँ पूर्वी घाट के ही दक्षिणी विस्तार है जो तमिलनाडु राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत का सबसे अधिक विस्तृत भू आकृति प्रदेश कौन सा है? तो दोस्तों, वह प्रदेश है उत्तरी मैदान। भारत का सबसे अधिक विस्तृत भू आकृति प्रदेश है उत्तरी मैदान। अगला प्रश्न देखते हैं, अंतःस्थलीय अपवहन नदी का उदाहरण कौन सा है? तो दोस्तों, अंतःस्थलीय अपवहन नदी का उदाहरण है घग्गर। घग्गर नदी अंतःस्थलीय अपवहन नदी का उदाहरण है। यह शिमला के समीप शिवालिक की पहाड़ियों से निकलकर राजस्थान के हनुमानगढ़ के समीप भटनेर के मरुस्थल में विलीन हो जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात जोग प्रपात किस नदी पर है?
तो दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात जोग प्रपात स्थित है सरस्वती नदी पर और यह कर्नाटक के शिमोगा जिले में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान चेरापूंजी कौन से राज्य में स्थित है? तो दोस्तों, चेरापूंजी स्थित है मेघालय राज्य में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सूर्य ग्रहण कब होता है? तो दोस्तों, सूर्य ग्रहण होता है प्रतिपदा के दिन, यानी कि अमावस्या के दिन, जबकि दोस्तों चंद्र ग्रहण होता है पूर्णिमा के दिन। अगला प्रश्न देखते हैं, कर्क तथा मकर दोनों रेखाएं गुजरती है। तो दोस्तों, कर्क तथा मकर दोनों रेखाएं गुजरती है अफ्रीका से, जबकि दोस्तों एशिया से केवल कर्क रेखा तथा भूमध्य रेखाएं गुजरती है और दक्षिण अमेरिका से मकर रेखा तथा भूमध्य रेखाएं गुजरती है और ऑस्ट्रेलिया से केवल मकर रेखा गुजरती है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतवर्ष भारतवर्ष आकार में विश्व का कौन सा स्थान है? तो दोस्तों, भारतवर्ष का आकार में विश्व में स्थान है सातवां स्थान, जबकि जबकि जनसंख्या के दृष्टिकोण से हो जाएगा दूसरा स्थान। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक राष्ट्रीय राजधानी नहीं है? तो दोस्तों, राष्ट्रीय राजधानी नहीं है वह है न्यूयॉर्क, जबकि जर्मनी की राजधानी है दोस्तों बर्लिन, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा तथा चीन की राजधानी है बीजिंग और अमेरिका की राजधानी है दोस्तों वाशिंगटन डीसी। न्यूयॉर्क जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका का एक नगर है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, पृथ्वी का सर्वाधिक आयतन और द्रव्यमान पाया जाता है। तो दोस्तों, पृथ्वी का सर्वाधिक आयतन और द्रव्यमान पाया जाता है मेंटल में। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन रेजिडुअल पर्वत का उदाहरण है? तो दोस्तों, रेजिडुअल पर्वत का उदाहरण है वह है अरावली। भारत का अरावली पर्वत और बिहार में पारसनाथ की पहाड़ियाँ प्रमुख है जो रेजिडुअल पर्वत का उदाहरण है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है?
तो दोस्तों, संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी है किलायु। विश्व का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी किलायु है, जो अमेरिका के हवाई द्वीप पर स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, सेलेबी सागर जहां है वह कौन से जगह पर स्थित है? तो दोस्तों, सेलेबी सागर स्थित है दक्षिण पूर्वी एशिया में। सेलेबी सागर दक्षिण पूर्व एशिया में मिंडानाओ के दक्षिण तथा ब्रुनेई के पूर्व में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत सरकार अधिनियम 1919 किस पर आधारित था? तो दोस्तों, भारत सरकार अधिनियम 1919 आधारित था मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट पर। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत सरकार की आय का सबसे बड़ा स्रोत कौन सा है? तो दोस्तों, भारत सरकार की आय का सबसे बड़ा स्रोत है उत्पाद कर, जो कि अप्रत्यक्ष कर है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के संविधान के उद्देश्यों में से एक के रूप में आर्थिक न्याय का किसमें उपबंध किया गया है? तो दोस्तों, आर्थिक न्याय का उपबंध किया गया है उद्देशिका और राज्य की नीति के निदेशक तत्व में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में भारत के राज्यों और उनके राज्य क्षेत्रों का ब्यौरा दिया गया है? तो दोस्तों, वह अनुसूची है पहली अनुसूची, जिसमें भारत के राज्यों और उनके राज्य क्षेत्रों का ब्यौरा दिया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारतीय संविधान की तृतीय अनुसूची में निम्न में से क्या उपबंध है? तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक, दो और चार। भारतीय संविधान की तृतीय अनुसूची में उपबंधित है संघ के मंत्रियों के लिए पद की शपथ का प्रारूप, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा ली जाने वाली शपथ का प्रारूप तथा संसद के सदस्य द्वारा ली जाने वाली शपथ का प्रारूप। जबकि दोस्तों, भारत के राष्ट्रपति के लिए पद का शपथ का प्रारूप नहीं है। यह दोस्तों अनुच्छेद साठ में दिया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किन को विधि के शासन के लिए प्रमुख लक्षणों के रूप में माना जाएगा?
तो दोस्तों, विधि के शासन के प्रमुख लक्षणों के रूप में माना जाएगा शक्तियों का परिसीमन को, विधि के समक्ष समानता को तथा स्वतंत्र और नागरिक अधिकार को। इस प्रकार दोस्तों ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। विधि का शासन जिस प्रकार की समानता को प्रतिस्थापित करता है वह कौन सा है? तो दोस्तों, विधि का शासन जिस प्रकार की समानता को प्रतिस्थापित करता है वह है प्रक्रियात्मक। विधि का शासन प्रक्रियात्मक समानता को प्रतिस्थापित करता है, अर्थात विधि के शासन का तात्पर्य है विधि के समक्ष सभी समान हैं, चाहे वह किसी भी पद पर हो। अगला प्रश्न देखते हैं। भारत में निवारक निरोध के संदर्भ में निम्नांकित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए उनमें से कौन सही है। तो दोस्तों, इसमें सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक और तीन। भारतीय संविधान सार्वजनिक व्यवस्था को बनाए रखने के निमित्त संसद को निवारक निरोध विषयक विधि बनाने के लिए अधिकृत करता है तथा निवारक निरोध के अंतर्गत गिरफ्तार व्यक्तियों को गिरफ्तारी के आदेश के विरुद्ध अभ्यावेदन का अवसर दिया जाना चाहिए। तो दोस्तों, इसमें केवल एक और तीन सही दिए गए हैं। इस प्रकार दोस्तों ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्न में से कौन राज्य का नीति निर्देशक तत्व है? तो दोस्तों, राज्य का नीति निर्देशक तत्व है कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहन, जबकि प्रेस की स्वतंत्रता दोस्तों अनुच्छेद एक में वर्णित है। धर्म की स्वतंत्रता अनुच्छेद 25 से लेकर अनुच्छेद 28 तक दिया गया है और कानून के समक्ष समानता दोस्तों अनुच्छेद 14 में दिया गया है। तो दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। राज्य का नीति निर्देशक पूछा जा रहा था तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। यदि देश की रक्षा के लिए मूल कर्तव्यों को अनुरूप सभी पुरुष नागरिकों को सेना में अनिवार्य रूप से भर्ती कर लिया जाए तो यह कानून।
तो दोस्तों, यदि देश की रक्षा के लिए मूल कर्तव्यों के अनुरूप सभी पुरुष नागरिकों को सेना में अनिवार्य रूप से भर्ती कर लिया जाए तो यह कानून संविधान के किसी भी प्रावधान के प्रतिकूल नहीं होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। संसदात्मक सरकार निम्नांकित में से किसके अभाव में कार्य नहीं कर सकती है? तो दोस्तों, वह है राजनीतिक दल। संसदात्मक सरकार राजनीतिक दल के अभाव में कार्य नहीं कर सकती है। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नांकित में से किस एक का कथन है कि संविधान को संघात्मक के तंग ढांचे में नहीं ढाला गया था? तो दोस्तों, यह कथन है बी आर अंबेडकर जी का। बी आर अंबेडकर ने कहा था संविधान को संघात्मक के तंग ढांचे में नहीं ढाला गया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, शून्यकाल संसदीय व्यवस्था किस देश की देन है? तो दोस्तों, शून्यकाल संसदीय व्यवस्था भारत की देन है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची के अनुसार पंचायत के क्षेत्राधिकार में कुल कितने विषयों को रखा गया है? तो दोस्तों, कुल उनतीस विषयों को रखा गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, वित्त आयोग का गठन किया जाता है। तो दोस्तों, वित्त आयोग का गठन किया जाता है पाँच वर्ष की अवधि के लिए और वित्त आयोग से संबंधित अनुच्छेद है अनुच्छेद दो सौ अस्सी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, नरसिम्हन समिति निम्नलिखित में से किस सुधार से संबंधित थी? तो दोस्तों, नरसिम्हन समिति संबंधित थी बैंकिंग संरचना में सुधार से। जबकि दोस्तों, चेलैया समिति का संबंध है कर संरचना के सुधार से, दस समिति का संबंध है औद्योगिक लाइसेंसिंग से, कोठारी समिति का संबंध है दोस्तों शैक्षणिक सुधार से, केलकर समिति का संबंध है प्रत्यक्ष तथा परोक्ष कराने पर, मल्होत्रा समिति संबंधित है बीमा क्षेत्र सुधार से, तेंदुलकर समिति संबंधित है निर्धनता रेखा के आकलन हेतु, जबकि यशपाल समिति संबंधित है उच्च शिक्षा से।
अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक ने भारत के विदेश व्यापार में धन लगाने में मदद की थी। तो दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक ने भारत के विदेश व्यापार में धन लगाने में मदद की एग्जिम बैंक के द्वारा। एग्जिम बैंक की स्थापना की गई थी 1 जनवरी उन्नीस सौ बिरासी को। अगला प्रश्न देखते हैं, किसके शासनकाल में भारत में उदारीकरण के प्रथम चरण को आरंभ किया गया था? तो दोस्तों, पीवी नरसिम्हा राव के शासनकाल में भारत में उदारीकरण के प्रथम चरण को आरंभ किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन को कब आरंभ किया गया था? तो दोस्तों, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन को आरंभ किया गया था 2005 में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, जनगणना 2011 के अनुसार भारत की सकल प्रजननता दर कितनी है? तो दोस्तों, जनगणना 2011 के अनुसार भारत की सकल प्रजननता दर है 2.4 परसेंट। अगला प्रश्न देखते हैं, पार्सेक किसकी इकाई है? तो दोस्तों, पार्सेक इकाई है दूरी की। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र महासागर की गहराई नापने के लिए प्रयुक्त होता है? तो दोस्तों, महासागर की गहराई नापने के लिए प्रयुक्त होता है फैदोमीटर का। जबकि दोस्तों, आमीटर से हम लोग विद्युत धारा का मान एम्पियर में ज्ञात करते हैं। बैरोमीटर से वायु दाब मापने में प्रयोग होता है। गैल्वेनोमीटर में दोस्तों विद्युत धारा की प्रबलता मापने में प्रयोग होता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, घड़ी में स्फटिक क्रिस्टल का कार्य किस पर आधारित है? तो दोस्तों, घड़ी में स्फटिक क्रिस्टल का कार्य आधारित है दाब विद्युत प्रभाव पर। अगला प्रश्न देखते हैं, पानी के चार डिग्री पर शरीर तैरता है, यदि तापमान 100 डिग्री सेल्सियस हो जाए तो क्या होगा? तो दोस्तों, पानी के चार डिग्री सेल्सियस पर शरीर तैरता है, यदि तापमान 100 डिग्री सेल्सियस हो तो शरीर डूब जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, घटना जो ध्वनि तरंगों में नहीं होती है वह कौन सी है?
तो दोस्तों घटना जो ध्वनि तरंगों में नहीं होती है वह है ध्रुवण। ध्रुवण सिर्फ दोस्तों प्रकाश में होता है, जबकि परावर्तन, विवर्तन तथा व्यतिकरण यह तीनों घटना दोस्तों ध्वनि तरंगों में होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रकाश के निम्नलिखित प्रकारों में से किनका पौधों द्वारा तीव्र अवशोषण होता है? तो दोस्तों प्रकाश के नीला और लाल प्रकाश के द्वारा पौधों द्वारा तीव्र अवशोषण होता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, जब टीवी का स्विच ऑन किया जाता है तो तो दोस्तों जब टीवी का स्विच ऑन किया जाता है तो श्रव्य और दृश्य दोनों एक साथ शुरू होते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, हीलियम के नाभिक में होता है। तो दोस्तों हीलियम के नाभिक में होता है दो प्रोटॉन एवं दो न्यूट्रॉन। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मूल तत्व है? तो दोस्तों इसमें मूल तत्व हो जाएगा रेत। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अग्निशमक में कौन सी गैस काम आती है? तो दोस्तों अग्निशमक में कार्बन डाइऑक्साइड गैस काम में आती है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रकाशीय सजावट तथा विज्ञापन के लिए विसर्जन नलिकाओं में प्रयुक्त होने वाली गैस कौन सी है? तो दोस्तों वह गैस है नियॉन। प्रकाशीय सजावट तथा विज्ञापन के विसर्जन नलिकाओं में प्रयुक्त होने वाली गैस है नियॉन। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, एलपीजी सिलेंडर के रिसाव से उत्पन्न दुर्गंध निम्नलिखित में से किसकी होती है? तो दोस्तों एलपीजी सिलेंडर के रिसाव से उत्पन्न दुर्गंध होती है इथाइल मरकैप्टन का। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है, 22 कैरेट सोने की शुद्धता क्या है? तो दोस्तों 22 कैरेट सोने की शुद्धता है 92%। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न प्रजातियों में से कौन सी दांत वाली व्हेलों में विशालतम है? तो दोस्तों दांत वाली व्हेलों में विशालतम है स्पर्म व्हेल। अगला प्रश्न देखते हैं, जीवों में आनुवंशिक लक्षण संतान में ले जाए जाते हैं।
तो दोस्तों, जीवों में आनुवंशिक लक्षण संतान में ले जाए जाते हैं क्रोमोसोम के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं, जन्म के बाद मानव के किस ऊतक में कोई कोशिका विभाजन नहीं होता है? तो दोस्तों, जन्म के बाद मानव के तंत्रिका ऊतक में कोई कोशिका विभाजन नहीं होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, ईसीजी से जिस अंग की कार्य प्रणाली प्रकट होती है वह कौन सी है? तो दोस्तों, वह है मस्तिष्क। अगला प्रश्न देखते हैं, शरीर में प्लेटलेट्स के उत्पादन का नियंत्रण करता है। तो दोस्तों, शरीर में प्लेटलेट्स के उत्पादन का नियंत्रण करता है थ्रोम्बोपाइटिन। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, एंजाइम है एक। तो दोस्तों, एंजाइम है एक बायो उत, बायो उत्प्रेरक। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रोटीनों के पाचन में सहायक एंजाइम कौन सा है? तो दोस्तों, प्रोटीनों के पाचन में सहायक एंजाइम है ट्रिप्सिन। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रतिजन ऐसा पदार्थ है जो, तो दोस्तों प्रतिजन ऐसा पदार्थ है जो प्रतिरक्षा तंत्र को परिवर्तित करता है। अगला प्रश्न देखते हैं, हिपेरिन जो परिसंचरण तंत्र में रक्त के थक्के के जमाव को रोकता है, इसका निर्माण किसके द्वारा होता है? तो दोस्तों, हिपेरिन जो परिसंचरण तंत्र में रक्त के थक्के के जमाव को रोकता है, इसका निर्माण होता है दोस्तों बेसोफिल्स के द्वारा। हिपेरिन रक्त प्रतिसंक्रिय है जिसका निर्माण शरीर में बेसोफिल्स तथा मास्ट कोशिकाओं के द्वारा होता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किसका निर्माण हमारे शरीर में नहीं होता है? तो दोस्तों, विटामिन ए का निर्माण हमारे शरीर में नहीं होता है, जबकि प्रोटीन, हार्मोन तथा एंजाइम यह तीनों का निर्माण दोस्तों हमारे शरीर में होता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी औषधि बुखार को कम करती है? तो दोस्तों, बुखार को कम करती है वह औषधि का नाम है ज्वरहारी। अगला प्रश्न देखते हैं, पारितंत्र शब्द का प्रथम प्रयोग 1935 में किसके द्वारा किया गया था? तो दोस्तों, पारितंत्र यानी कि इकोसिस्टम शब्द का प्रथम प्रयोग 1935 में किया गया था एजी टांसले के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन एक वायु प्रदूषण वायु प्रदूषण की रोकथाम की एक यंत्रीय विधि नहीं है?
तो दोस्तों, वायु प्रदूषण की रोकथाम की एक यंत्रीय विधि नहीं है, वह है साइक्लोन डिवाइडर। अगला प्रश्न देखते हैं, सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। तो दोस्तों, सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है, ओजोन परत पृथ्वी को किससे बचाता है? तो दोस्तों, ओजोन परत पृथ्वी को बचाता है अंतरिक्षीय एवं अन्य विकिरण से। अगला प्रश्न देखते हैं, विक्रमशिला गंगाई डॉल्फिन अभयारण्य बिहार के किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों, विक्रमशिला गंगाई डॉल्फिन अभयारण्य बिहार के भागलपुर जिले में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बिहार में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो दोस्तों, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था कुंवर सिंह ने। अगला प्रश्न देखते हैं, बिहार इनमें से किसके द्वारा सर्वाधिक वृष्टि पाता है? तो दोस्तों, बिहार दक्षिण पश्चिमी मानसून के द्वारा सर्वाधिक वृष्टि पाता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत के राज्यों में जूट उत्पादन की दृष्टि से बिहार का स्थान क्या है? तो दोस्तों, भारत के राज्यों में जूट उत्पादन की दृष्टि से बिहार का स्थान है द्वितीय स्थान, जबकि प्रथम स्थान है पश्चिम बंगाल का। अगला प्रश्न देखते हैं, बिहार में उन्नीस सौ सैंतीस में गठित प्रथम भारतीय मंत्रिमंडल का नेतृत्व किसने किया था? तो दोस्तों, बिहार में उन्नीस सौ सैंतीस में गठित प्रथम भारतीय मंत्रिमंडल का नेतृत्व किया था मोहम्मद यूनुस ने। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है, बिहार का अद्वितीय त्यौहार क्या है? तो दोस्तों, बिहार का अद्वितीय त्यौहार है छठ पूजा। अगला प्रश्न देखते हैं, बिहार में किस स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 का अधिवेशन हुआ था? तो दोस्तों, बिहार में गया स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 का अधिवेशन हुआ था और इस अधिवेशन की अध्यक्षता चितरंजन दास के द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बिहार का कौन सा शहर झारखंड राज्य की राजधानी बना है?
तो दोस्तों वह शहर है रांची। अगला प्रश्न देखते हैं, पटना को प्रांतीय राजधानी किसने बनाया था? तो दोस्तों पटना को प्रांतीय राजधानी बनाया था शेरशाह ने। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, 11 अगस्त 1942 को पटना सचिवालय के पूर्वी गेट पर राष्ट्रीय झंडा को किसने फहराया था? तो दोस्तों 11 अगस्त 1942 को पटना सचिवालय के पूर्वी गेट पर राष्ट्रीय झंडा को फहराया था विद्यार्थियों ने। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन गया बिहार में हुआ था? तो दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 का अधिवेशन बिहार गया में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता चितरंजन दास ने की थी। और दोस्तों इसके पूर्व उन्नीस सौ बारह, 1912 का बांकीपुर अधिवेशन भी बिहार में हुआ था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 द्वारा केंद्रीय संसद के उस सदन में बिहार को कितनी सीटें मिली थी? तो दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 द्वारा केंद्रीय संसद के उस सदन में बिहार को 8 सीटें मिली थी। अगला प्रश्न देखते हैं, बिहार राज्य की औसत वार्षिक वर्षा क्या है? तो दोस्तों बिहार राज्य की औसत वार्षिक वर्षा है 100 सेंटीमीटर तथा 200 सेंटीमीटर के बीच। अगला प्रश्न देखते हैं, बिहार में बीरपुर की घटना का संबंध किससे है? तो दोस्तों बिहार में बीरपुर की घटना का संबंध है भारत छोड़ो आंदोलन से। अगला प्रश्न देखते हैं, बिहार में ग्राम पंचायतों का अंतिम चुनाव कब हुआ था? तो दोस्तों बिहार में ग्राम पंचायतों का अंतिम चुनाव हुआ था वर्ष 1978 में। बिहार में ग्राम पंचायतों का अंतिम चुनाव 1978 ईस्वी में हुआ था। इसके बाद लगभग 23 वर्षों में 2000 में चुनाव हुआ। इसके बाद 2006 में बिहार में ग्राम पंचायतों का चुनाव संपन्न हुआ था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों मैथ से दिए गए हैं, जिन्हें भी बनाना हो तो वह वीडियो पॉज करके बना सकते हैं या इसका पीडीएफ टेलीग्राम से डाउनलोड करके भी बना सकते हैं। मैं सभी का आंसर बता देता हूं। तो दोस्तों 114 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
115 का आंसर होगा, 115 का दोस्तों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई 25 वर्ष। 116 का आंसर हो जाएगा दोस्तों, 116 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। 117 का आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए। 118 का आंसर हो जाएगा, 118 का आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। 119 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 120 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 121 का आंसर हो जाएगा, 121 का आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ई 14। अगला, अगला देखते हैं दोस्तों 122। 122 दोस्तों क्वेश्चन पढ़ लीजिए, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। तो दोस्तों 122 का आंसर हो जाएगा, 122 का आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी 25%। चलिए अब आगे देखते हैं। निम्नलिखित में से किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस मनाया जाता है? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस मनाया जाता है 15 अक्टूबर को। अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में किस देश ने एक परमाणु सक्षम हाइपरसोनिक ग्लाइडेड व्हीकल का परीक्षण किया है? तो दोस्तों वह देश है चीन। चीन देश ने एक परमाणु सक्षम हाइपरसोनिक ग्लाइडेड व्हीकल का परीक्षण किया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने आयुध निर्माणी बोर्ड के पुनर्गठन के माध्यम से बनाए गए कितने रक्षा सार्वजनिक क्षेत्र उपकरणों को राष्ट्र को समर्पित किया? तो दोस्तों हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने आयुध निर्माणी बोर्ड के पुनर्गठन के माध्यम से बनाए गए 7 रक्षा सार्वजनिक क्षेत्र उपकरणों को राष्ट्र को समर्पित किया। अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में अमिताभ चौधरी को पुनः कितने वर्षों के लिए एक्सिस बैंक का सीईओ बनाया गया है? तो दोस्तों अमिताभ चौधरी को पुनः 3 वर्षों के लिए एक्सिस बैंक का सीईओ बनाया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं।
चक्रवाती तूफान यास का उद्गम कहाँ से हुआ है? तो दोस्तों, चक्रवाती तूफान यास का उद्गम हुआ है बंगाल की खाड़ी से। अगला प्रश्न देखते हैं, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम प्रेरणा स्थल का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? तो दोस्तों, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम प्रेरणा स्थल का उद्घाटन किया गया है विशाखापट्टनम में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किस अंतरिक्ष एजेंसी ने लूसी मिशन लॉन्च किया है? तो दोस्तों, लूसी मिशन लॉन्च किया है नासा ने। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में किस देश ने भारत से 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर ऋण के रूप में मांग की है? तो दोस्तों, वह देश है श्रीलंका। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, दिल्ली सरकार ने पोर्टल 1.0 की सफलता को देखते हुए कौन सा पोर्टल लॉन्च करने की घोषणा की है? तो दोस्तों, दिल्ली सरकार ने पोर्टल 1.0 की सफलता को देखते हुए रोजगार पोर्टल 2.0 को लॉन्च करने की घोषणा की गई है। अगला प्रश्न देखते हैं, अफगानिस्तान के किस पूर्व प्रधानमंत्री का 78 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? तो दोस्तों, अफगानिस्तान के वह पूर्व प्रधानमंत्री थे अहमद शाह अहमदजई, जिनका 78 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, टी ट्वेंटी के सभी पारीपों के 300 मैचों में कप्तानी करने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी निम्न में से कौन बन गए हैं? तो दोस्तों, वह हैं महेंद्र सिंह धोनी। टी ट्वेंटी के सभी प्रारूपों के 300 मैचों में कप्तानी करने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी महेंद्र सिंह धोनी बन गए हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने पंतनगर औद्योगिक क्षेत्र को किसके नाम पर रखने की घोषणा की है? तो दोस्तों, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने पंतनगर औद्योगिक क्षेत्र को नारायण दत्त तिवारी के नाम पर रखने की घोषणा की गई है। अगला प्रश्न देखते हैं, फोर्ब्स इंडिया द्वारा सबसे प्रभावशाली एक्टर की सूची में निम्न में से किस अभिनेत्री को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है?
तो दोस्तों, वह अभिनेत्री है रश्मिका मंदाना, जो कि साउथ की एक्ट्रेस है। अगला प्रश्न देखते हैं, कोलकाता नाइट्स राइडर्स को 27 रन से हराकर निम्न में से कौन सी टीम ने आईपीएल 2021 की ट्रॉफी जीत ली है? तो दोस्तों, कोलकाता नाइट्स राइडर को 27 रन से हराकर चेन्नई सुपर किंग्स ने आईपीएल 2021 की ट्रॉफी जीत ली है। अगला प्रश्न देखते हैं, ग्लोबल हंगर इंडेक्स की तरफ से जारी ताज़ा रैंकिंग में 116 देशों में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो दोस्तों, भारत को प्राप्त हुआ है 101वां स्थान। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस मनाया गया? तो दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस मनाया गया 17 अक्टूबर को। अगला प्रश्न देखते हैं, डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक का पुरस्कार प्राप्त करने वाली हेनरिटा लैक्स किस देश से संबंधित है? तो दोस्तों, हेनरिटा लैक्स संबंधित है अमेरिका से। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में चर्चित तवांग गदेन नामग्याल ल्हासे यानी कि तवांग मठ किस देश में स्थित है? तो दोस्तों, तवांग मठ स्थित है भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, केंद्र सरकार ने अबॉर्शन संबंधी नए नियम अधिसूचित किए हैं, जिसके तहत कुछ विशेष श्रेणी की महिलाओं को मेडिकल गर्भपात के लिए गर्भ की सीमा को 20 सप्ताह से बढ़ाकर कितने सप्ताह कर दिया गया है? तो दोस्तों, 20 सप्ताह से बढ़ाकर 24 सप्ताह कर दिया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शहर में केंद्र सरकार ने हेली हब बनाने को मंजूरी प्रदान कर दी है? तो दोस्तों, वह शहर है गुरुग्राम। गुरुग्राम शहर में केंद्र सरकार ने हेली हब बनाने को मंजूरी प्रदान कर दी है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय ई कचरा दिवस मनाया जाता है? तो दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय ई कचरा दिवस मनाया जाता है 14 अक्टूबर को। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग का अध्यक्ष पद किसे पुनर्नियुक्त किया गया है?
तो दोस्तों, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग का अध्यक्ष पद पर पुनर्नियुक्त किया गया है प्रियंक कानूंगो को। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे ग्लोबल बिजनेस सस्टेनेबिलिटी लीडरशिप के लिए प्रतिष्ठित सीके प्रहलाद पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो दोस्तों, सीके प्रहलाद पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा सत्य नडेला जी को। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में अदानी समूह ने किस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का प्रबंधन संभाला है? तो दोस्तों, हाल ही में अदानी समूह ने जयपुर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का प्रबंधन संभाला है। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में किसे भारत पे का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों, भारत पे का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है रजनीश कुमार को। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किस राजनेता ने गति शक्ति योजना का शुभारंभ किया है? तो दोस्तों, गति शक्ति योजना का शुभारंभ किया गया है नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस देश ने दुनिया की पहली सेल्फ ड्राइविंग ट्रेन लॉन्च की है? तो दोस्तों, दुनिया की पहली सेल्फ ड्राइविंग ट्रेन लॉन्च की गई है जर्मनी देश के द्वारा। अगला और अंतिम प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में खोजा गया हैमिल्टन ऑब्जेक्ट किस क्षेत्र से संबंधित है? तो दोस्तों, हाल ही में खोजा गया हैमिल्टन्स ऑब्जेक्ट संबंधित है अंतरिक्ष विज्ञान से। Thank you.